दोस्तों, अगर आपका गीजर चलते चलते बंद हो जाता है या फिर अचानक से बंद हो जाता है तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन आप घर बैठे कर सकते हैं। कैसे करना है बताता हूँ। Usha मिस्ट्री कंपनी का ये Water geyser है और कस्टमर का कंप्लेन था कि ये चलते चलते बंद हो गया, शॉर्ट सर्किट कुछ भी नहीं हुआ, बस चलते चलते बंद हो गया। कैसे करना बताता हूँ। बॉटम में दो स्क्रू लगे, उसको खोलना है, पानी सारा इसका बाहर निकालना है, पाइप को डिस्कनेक्ट करना है, इसके बाद इसको खोलना है। नॉन टेक्नीशियन बंदे हैं तो भी आप इसको ठीक कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना पावर का प्लग निकाल के ही करना, इसमें करंट वगैरह नहीं होना चाहिए उस वक्त, ठीक है। बस अब फॉल्ट कहाँ से आता है, इस जगह पे जहाँ पे मैं फोकस कर रहा हूँ, ये देखिए ये स्विच होता है, छोटा सा स्विच है ब्लैक कलर का, उसको दबा देना। ये ओवरलोड प्रोटेक्टर स्विच होता है। जब आपको, आपका गीजर ओवरलोड हो जाता है तो उस वक्त ये स्विच ऑफ हो जाता है और गीजर को ये बंद कर देता है, डिस्कनेक्ट कर देता है लाइन को। उसको दबाना और आपकी गीजर दोबारा से चालू हो जाएगा, ठीक है। अगर ऐसा करके भी सॉल्व नहीं होता है तो ज़्यादा छेड़ना मत, किसी अच्छे टेक्नीशियन को दिखा लेना, हो सकता है कोई और प्रॉब्लम ही हो। लेकिन वही नब्बे प्रतिशत केस में इसी स्विच पे, यहाँ पर इसी स्विच का प्रॉब्लम होता है, दबा के रिलीज़ करके हो जाता है काम। किसी किसी में दूसरा थर्मोस्टेट होता है, आ, उसको भी दबाने से सॉल्व हो जाता है, रेड कलर का बटन होता है उसमें, ठीक है। देख लेना आपके उसमें कौन सा वाला है। अगर इस वीडियो से आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाता है तो वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताना और thanks ज़रूर लेंगे। Thank you.